अब फेमिसाइल या फैक्स यह एक यंत्र होता है जिसे फेमिसाइल भी कहा जाता है, इसका सामान्य प्रचलित नाम फैक्स भी है, फैक्स मशीन द्वारा हम दूर्भाश लाइन के माध्यम से दस्तावेश दूसरे इस्थान पर जहां इसी परकार की फैक्स मशीन लगी होती ह भीज सकते हैं इस विधी द्वारा हम चित्र तथा छपी हुई कोई भी सामगिरी दूरिस्थान पर भीज सकते हैं इसे पिक्चर फोटोग्राफी भी कहा जाता है यह एक विधी है जिससे हम संचार के माध्यम से संदेश लिखित रूप में भीजते हैं फैक्स द्वारा हम ग्राफिक डेटा जैसे फोटो मानचित्र तथा रेखा चित्र या कागज पर जो चाहें वह सरलता से भीज सकते हैं फैक्स मशीन विशेशता तब उपयोग में लाई जाती है जब दस्तावेज शीगृता से भेजने होते हैं यह नई तकनीक नहीं है वर्षो से यह वायर फोटोग्राफर द्वारा संभव होती रही है परन्तु आधुनिक उन्नक तकनीक से यह विदी अधिक सस्ती तथा भरोसिमन हो गई है तथा इसका उपयोग अब बहुत हो रहा है अब इत्यास फेक्स मशीन का विकास टेलिग्राफ तकनीक द्वारा हुआ है एलेक्स जेंडर बेन द्वारा एक फेक्स मशीन का अविश्कार किया गया जिससे टेलिग्राम के माध्यम से संकेत प्राप्त करके उनको कागज पर 45 में शुरू हुआ परन्तु इस टकनीक का तब तक वास्तरिक प्रभाव नहीं पड़ सका जब तक दूर संचार नेटवर्क तथा कम्प्यूटर की उन्नती नहीं हुई अब फेक्स उपकरण के प्रकार आजकल गतीवा टकनीक की अधार पर तीन प्रकार की फेक्स मशीन उपलब्ध हैं पहला वर्भ अर्थात अनलोग टाइप मशीन की लोग प्रिता अब घट रही है कमचाल वाली इकाई इस समू में आने वाली मशीनों का कारे दस्तावेज को स्कैन करने के बाद भीजना तथा प्राप्त करने की पश्चात उसको 4 से 6 मिनिट में प्रिंट करना होता है यह सबसे पहले आई थी तथा एनलोग टकनीक पर आधारिक थी आजकल इस प्रकार की मशीने शायद ही कहीं प्रियोग में लाई जाती है अगली मध्यचाल की इकाई इस प्रकार की मशीनों की भीजने की गती एक से 3 मिनिट होती है यह इकाई एनलोग या डिजिटल टकनीक पर आधारिक है इस वर्ग की कई मशीने तो कम गती की मशीन के समान ही कारे करती है इसलिए संदेश भीजने की गती भी धीमी ही होती है अब उच्चे चाल की इकाई इस वर्ग की मशीन में पूर तहा डिजितल तक्मीक प्रियुक्त होती है तथा संदेश भीजने की गती एक मिनट से भी कम होती है इस प्रकार की मशीने आजकल प्रतिस्ठानों में अत्यधिक लोग प्रिये हैं अब संचालन के सिध्धान फैमिसायल संचार में दो फैक्स मशीने एक भीजने के लिए तथा दूसरी संदेश प्राप्त करने के लिए प्रियोग में लाई जाती है तथा उन्हें दूर्भाश लाइन से जोड़ा जाता है पहली भीजने वाली इकाई दस्तावेज को प्रकाश के माध्यम द्वारा जाचा जाता है या दस्तावेज को प्रकाश बिंदों में परिवर्थित करके इलेक्टिकल संकेतों द्वारा दूर्भाश माध्यम से भीजा जाता है इसी प्रकार चित्र से संबंदित तोन की विभिन्नता को AC एपलिट्यूड की भिन्नता में बदल कर प्राप्त करता की लाइन पर भेजा जाता है दूसरी प्राप्त करने वाली हिकाई यहाँ पर एक स्थिर्श श्रोता से प्रकाश फोटोग्राफिक सामेगरी पर डालने का प्रभंध होता है तथा प्राप्त किये गए प्रकाश बिंदूओं को बीजने वाले की समान गती से स्कैन किया जाता है प्राप्त होने वाली तरंग बिंदू के बदलाव से प्रकाश वाल का संचालन होता है जो फोटोग्राफिक सामेगरी पर पढ़ने वाली प्रकाश की तीवरता को नियंद्रित करकी वास्तरिक फोटो को पुन्हाँ चित्र के रूप में तयार करता है प्राप्त करने वाली मशीन प्रतिविंब की डिजिटल सूचना को उन्हें बदल कर आउटपुट को फोटो सेंस्टिव कागज पर चित्र का प्रतिलिपी प्रिंट कर देता है अब फैक संदेश भीजने के चरण पहला चरण भीजने वाले दस्तावेज के प्रतिविंब को स्कैन करना दूसरा चरण संदेश भीजनी बद विद्धारा के आवेग के रूप में भीजा जाता है तीसरा चरण प्रतिविंब को प्राप्त करने वाली मशीन द्वारा पुना संकेत बनाना तथा प्रिंट करना चौथा एवं अगला चरण संदेश भीजनी की रिपोर्ट बनाना जैसा कि स्क्रीन पर प्रदर्शित चितर में आप देख रहे हैं इस रिपोर्ट को ट्रांसेक्शन रिपोर्ट कहा जाता है फैक्स भीजने वाले की उप्रोक्त रिपोर्ट में निमने विवरण होगा पहला संचार का ढंग फैक्स मैन्वली भीजी गई होगी इसलिए लिखा होगा मैन्वल ट्रांस्मीट दूसरा दूर्भाष नंबर प्राप्त करता का दूर्भाष नंबर लिखा होगा अगला प्रस्ट फैक्स किये गए प्रस्णों की संख्या दी गई होगी अगला भेजने का आरंबिक समय वह समय जब फैक्स भेजना प्रारंब किया गया लिखा होगा फैक्स की अब धी संदेश भेजने में कितना समय लगा परिणाम पास परिडाम का अर्थ है कि संदेश सफलता पूर्वक भेज दिया गया है अब फैक्स प्राप्त करता क्या है? यह एक यंत्र है जो दूर्भाश लाइन द्वारा भेजे गए संदेश की प्रतिलिपी को प्राप्त करने के पश्चात एम, वाइज या फिक्वेंसी या डिजिटल संकेत को डीसी संकेत में बदल सकते हैं डीसी याने डारेक्ट, करेंट, संकेत नुकीली सुई को किरियाशील करता है या प्रकाश को फोटोग्राफिक डिकॉर्डिंग करने के लिए मार्जूलेट करता है फैमिसाई, स्कैनर, दस्तावेज के समान गती वाले ड्रम या चप्टी स्लेट पर गोलाकार गती से प्रकाश किरन द्वारा स्कैन किया जाता है, जो बदली हुई, डीसी संकेत उत्पन करता है तथा एम वोय्स, फ्रिक्वेंसी में बदलकर फैक्स द्वारा दूर्भाश लाइन से प्राप्ट करता को भीजने के लिए तयार करता है स्क्रीन पर आप फैक्स मशीन के बटन देख सकते हैं फैक्स मशीन का यह मॉडल फैक्स स्कैनर तथा प्रतिलिपे बनाने का सम्मलित प्रारूप है इसके कार्य निम्न है और पावर बटन एंटर यह विभिन विकल्पों को दर्शाने वाली सिलेक्ट की है इस बटन पर दाएं बाएं तीर के चिन्न है जो विकल्प के भिन भिन मेन्यू या सब मेन्यू को दर्शाते हैं एंटर दबाने से वांचित विकल्प को चुना जा सकता है फैक्स फैक्स विकल्प को चुनने के लिए युक्त होता है कैंसिल यह बटन दी गई कमांड को कैंसिल करने का अठात हटाने का कारे करता है ब्लेक कलर यह बटन प्रिंटिंग के रंग नियंत्रण के लिए प्रियोग में लाया जाता है नंबर पैड जो मशीन के बाएं और होते हैं नंबर टाइप करने में प्रियोग होते हैं यह प्रतलिपी की संख्या में प्रियोग होते हैं पेपर ट्रे मुख्य मेशीन के नीचे एक पेपर ट्रे रखी होती है जिसमें पेपर रखा जाता है प्राप्ट फैक्स संदेश इस पेपर पर प्रेंट होते हैं री डाइल यह है बटन एक बार डाइल किये गए नमबर को उन्हें डाइल करने के लिए काम आता है स्पीड डाइल यह है डाइल करने की गति को बढ़ाने का कार्य करता है स्टार्ट फैक्स भीजने तथा प्राप्ट करने के लिए प्रियोग में लाया जाता है Facts के संदेश दो प्रकार के कागज पर प्राप्त किये जा सकते हैं पहला चमकदार यानि थर्मल चमकदार पेपर पर लिया गया प्रिंट कुछ समय बाद हलका पढ़ जाता है दूसरा साधारन पेपर यानि और्डिनरी पेपर आजकल साधारन पेपर पर फेप्स प्रिंट लिया जाता है जो बहुत समय तक खराब नहीं होता है अब फेप्स मशीन प्रियोग करने की क्रिया या उप्योग आजकल फेप्स का प्रियोग बहुत भड़ गया है विशेश तहा प्रेस के काड़े के लिए अत्वा बैंक इंशोरेंस कंपनी दलाली तथा अन्यवित्य प्रतिस्थानों में फेप्स मशीन का उप्योग विभिन प्रकार के पत्र सेखानर, केड़ेट्स, केड़ेट्स तथा जिस स्थान पर वैद हस्ताक्षनों की आवशेक्ता होती है आधी भेजने के लिए होता है बहुत से वियापारिक सनस्थानों की शाखाई दूर-दूर इस्थित होने के कारण इस प्रकार की दस्तावेज को शीगर भेजने के लिए फैक्स बहुत सहायक सिद होता है दूर इसित व्यक्तियों से दस्तावेजों पर विचार विमश करने में सहायता होती है फैक्स विशेश तहा उन इस्थितियों में बहुत लाबदायक होता है जब आवश्यक दस्तावेज एक निश्चित समय पर भेजने हो अब लाब तथा सीमाए फैक्स मशीन किसी भी कार्याले के लिए ग्राफिक प्रतिलिपी भेजने का एक आवश्यक साधन है फैक्स मशीन के कुछ लाब है पहला वास्त्रिक दस्तावेज की तुर्टिहीन प्रतिलिपी तयार करना यह प्राप्त करता को मूल दस्तावेजों की वास्त्रिक प्रतिलिपी उपलब्द कराता है दूसरी किस्म की मशीनों में बिलकुल एक समान प्रतिलिपी तयार नहीं होती जैसा कि इस मशीन में परन्तु इसका विशेश लाब यह है कि भेजे गए संदेश का रिकॉर्ड मशीन में ही एक लब्ज रहता है दूर्भाश वारतलाब द्वारा सही संदेश भेजा जा सकता है परन्तु उसका कोई लिखित विवरण नहीं होता जबकि फैक्स द्वारा भेजे गए संदेश में डुप्लिकेट कॉपी बना कर भेजी जाती है तथा प्रमुक कॉपी आपके पास रिकॉर्ड के लिए रह ज जाती है अगला उच्छी गती से ट्रांस्मिशन भीजने वाले की मशीन से दस्तावेज का ट्रांस्मिशन तुरंत प्राप्त करता को प्राप्त हो जाता है जैसे दूर्भाश में कही बात तुरंत सुनाई दे जाती है उसे प्रकार फैक्स भी तुरंत दूसरे व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है। फैक्स एक डाग भीजने तथा प्राप्त करने का विकल्प भी है। इसके माध्यम से दस्तावेज, कोरियर या डाग सेवा के मुकाबले बहुत शीगरता से भीजे जाते हैं। डाटा सही भीजना, क्योंकि फैक्स द्वारा डाटा को पुने टाइप करने की आवशेक्ता नहीं होती, अते त्रुटियों का मुख्य स्त्रोत समाप्त हो जाता है। फैक्स मशीन किसी व्यक्ति की सहायता न लेकर स्वैम ही दस्तावेज प्राप्त कर सकती है, तथा यदि निर्देशित कर दी जाए, तो यह सभी प्रकार की रिपोर्ट्स भी तयार कर देती है, जिसको सुभे चेक किया जा सकता है। इसी प्रकार हमारे वै में भी कमी होती है, तथा रात्री में भी फैक्स संदेश प्राप्त किये जा सकते हैं। दस्तावेज खोने का डर नहीं रहता। उप्रोक्त सब लाप के अत्रिक छोटे प्रतिस्थानों के लिए इसका मुल्य अधिक होने की कारण वै अधिक प्रतिक हो सकता है।